नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियाँ ईश्वर के आशीर्वाद से, उसकी दया से, उसकी रहमतों से सदैव भरी रहेंगे। तो दोस्तों, आज बात करेंगे विशेष औषधि गुणों से भरपूर बथुए के बारे में। देखिए, सर्दियों में भारतीय शैली की भोजन थाली में यदि बथुए का रायता स्वाद को उम्दा बना देता है और अगर स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी देखें तो जिस सब्जी को हम बहुत सामान्य समझते हैं और अधिकांश लोग इसके जो बहुत विशेष गुण हैं उनके बारे में जानते भी नहीं हैं। देखिए, विटामिन ए का बहुत बड़ा स्रोत होता है बथुआ। यदि आपकी बॉडी में विटामिन ए की कमी है तो शोधों के अनुसार विटामिन ए की सर्वाधिक मात्रा बथुए में पाई जाती है। इसके अलावा इसमें विटामिन बी और सी भी पाया जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि अनेकों गुणों की खान और अनेकों विटामिन का स्रोत है बथुआ। दूसरे जो सबसे बड़ी इसकी क्वालिटी है वो है इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। ये रोग प्रतिरोधक तंत्र के कमजोर होने से जो कि कई रोग उत्पन्न हो जाते हैं, बथुए की सब्जी में सेंधा नमक मिलाकर यदि हम छाछ के साथ उसका सेवन करें तो अनेकों रोगों से लड़ने की मजबूती, शक्ति व ताकत ये अकेला बथुआ हमें प्रदान करता है। इसके अलावा त्वचा रोगों में बहुत ज्यादा फायदा करता है। बथुआ त्वचा रोग दूर करने में बहुत ज्यादा सहायक है। अपने रक्त शोधक गुणों के कारण सफेद दाग, दांत, खुजली, फोड़े, कुष्ठ आदि चर्म रोगों में यदि आप नित्य बथुआ उबालकर इसका रस पीते हैं और सब्जी के साथ खाते हैं तो काफी लाभ देखा गया है। इसके अलावा देश में लोगों के अस्वास्थ्यकर जीवन शैली के कारण जो पाचन तंत्र अर्थात डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित रोग बढ़ रहे हैं, वहीं डायबिटीज जैसे रोगों के लिए भी कब्ज की समस्या से जो परेशानी बनती है उसमें बथुआ बहुत फायदेमंद होता है, क्योंकि बथुए में फाइबर का एक बहुत बड़ा स्रोत होता है जो कि पाचन तंत्र से संबंधित रोगों जैसे कब्ज आदि को दूर करने में अत्यंत सहायता करता है। इसके अलावा बॉडी में स्टैमिना और चुस्ती लाता है। पोषक तत्वों की खान बथुआ में कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम आदि समस्त तत्व पाए जाते हैं, इसलिए बथुए का नियमित प्रयोग शरीर को चुस्ती, फुर्ती और ताकत प्रदान करता है। अब बात करें यदि खून की कमी आपकी बॉडी में है तो हीमोग्लोबिन की कमी को दूर करता है। बथुआ में बथुआ में आयरन और फॉलिक एसिड पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए यह हीमोग्लोबिन की कमी को दूर करने में बहुत ज्यादा सहायक होता है। बथुआ महिलाओं के मासिक धर्म की अनियमितता में भी राहत देने में बहुत ज्यादा लाभप्रद है। तो महिलाओं को बथुए का सेवन, चाहे बथुए के परांठे बनाएं, चाहे बथुए का रायता खाएं, चाहे बथुए का साग बनाएं, जरूर किसी न किसी रूप में करना चाहिए। इसके अलावा पथरी की समस्या में बहुत ज्यादा लाभप्रद है। जब पथरी की समस्या होती है उसमें बहुत दर्द होता है। जो व्यक्ति बथुआ खाते हैं उससे किडनी में जो इन्फेक्शन जैसी समस्या होती है और स्टोन की वजह से जो इन्फेक्शन जैसी प्रॉब्लम होती है उससे बथुए में से बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है। इसके अलावा पीलिया के रोग में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। बथुए के साग का सेवन पीलिया के मर्ज में बहुत लाभप्रद है। बथुआ पीलिया से बचाव में भी सहायता करता है। इसके अलावा पेट के लिए लाभप्रद। बथुए के नियमित सेवन से हाजमा सही रहता है या पेट दर्द में भी बहुत ज़्यादा सहायता देता है। और इसका जो सबसे बड़ा प्रयोग होता है, जो आजकल लोग बहुत ज़्यादा पीड़ित हैं और खासकर जिनकी एज फोर्टी प्लस होती जा रही है, आज का जो टाइम है उसमें लोग जोड़ों के दर्द से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और बथुआ जो है वो शरीर के विभिन्न जोड़ों के दर्द में बहुत लाभ देता है और ख़ासकर हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है। इसलिए जोड़ों के दर्द से जो लोग पीड़ित हैं, यदि बथुए का साग का सेवन या बथुए का रस का प्रयोग किसी न किसी रूप में करते हैं या बथुए का प्रयोग अपने खाने में करते हैं तो जोड़ों के दर्द में भी बहुत सहायता मिलता है। तो दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि बथुआ बहुत ही लाभप्रद एक तरह से औषधि गुणों के साथ ये एक सब्जी है जिसका प्रयोग यदि आप इस ठंड के मौसम में करते हैं तो ठंड के मौसम में आपकी इम्यूनिटी को तो बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा। इसकी जो तासीर होती है, चूँकि वो गर्म होती है तो आपकी बॉडी के अंदर गर्मी भी रखेगा और साथ ही साथ अनेकों रोगों में आपकी रक्षा करेगा। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी रोचक जानकारी के लिए कृपया आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।